सोलन में होली वाले दिन सोलन सबजी मंटी के समीब से एक कार और तीन मोटर साइकल चोरी हो गए जिसकी वज़ा से शेहर वासियों में दहशत का महौल था और सभी डरे हुए थे कि सोलन में वाहन चोरी करने वाले गैंग ने दस्तक दे दी है पुलिस को जैसे ही इस बात की सूशना मिली उन्होंने चोरो की तलाश करना आरंब कर दी और अपने गुप्तचर जगा जगा फैला दिये शेहर में विभिन जगाओं पर नाके बंदी कर दी कुछी घंटों में जागरुक पुलिस ने कार को ट्रेस कर लिया और कार चोर को पकड़ कर सलाखों के पिछे पहुँचा दिया फिलाल पुलिस की पकड़ से अभी बाइक चोर बाहर है उनकी तलाश में पुलिस की विभिन टीमें छापा मारी कर रही है अधिक जानकारी देते हुए अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक शिफकुमा ने बताया कि उन्हें जैसे ही वाहन चोरी की शिकायत मिली उनकी टीमों ने विभिन क्षेत्रों में नाका बंदी कर दी और उन्होंने आज कार्चोर को गिरफतार कर लिया है ये कार्चोर सोलन के समीप लगते गाउं मशीवर का है जिसका नाम रजत है रजत से आवशक पूश्टाच की जा रही है और उन्हें उमेद है कि जल्दी बाइक चोड़ भी पुलिस की गिरफत में होंगे भी जो है यहां से चोरी हुई है तो इसके पुलिस ने 379 IPC के ताद है फायर दर्ज की थी और इसमें इन्वेस्टिगेशन के दौरान ये जो 800 गाड़ी है इसको रिकवर कर लिया गया है और इसको एक ब्यक्तिक जिससे इसको रिकवर किया है उसका नाम रजत है ये मसीवर कर रहने वाला है यहीं सोलंड का इसको हिरासत में ले लिया गया है और फर्दर इन्वेस्टिगेशन चल रही है केस में आगे और ये गाड़ियां में और कौन-कौन लोग इंवाल्व हैं किन लोगों ने ये गाड़ियां उठाई हैं बाइक्स कहां हैं उसके काम हो रहा है और जल्द ही जो बाकी दोशी है वो भी इसमें अंदर हो